है दोस्तों नमस्कार, मैं abhinaysrivastava आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने नए वीडियो में। दोस्तों आज जो समस्या मैं बतलाने जा रहा हूं वो समस्या आपके महिंद्रा ट्रीयो यारी के साथ ज़रूर कभी ना कभी आती होगी और उससे आप काफ़ी परेशान हो जाते होंगे। चलिए मैं अपने इस वीडियो में आपको वो समस्या भी बताता हूं और उसका समाधान क्या है वो भी बताता हूं। तो हमारे वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। और हाँ, जैसा कि मैं अपने हर एक वीडियो में बोलता हूं कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर ले ताकि जो भी वीडियो मैं डालूं वो आप तक पहुंचे और आप उसे ज़रूर से देख पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, क्या कभी आपके साथ ऐसा हुआ है कि आपने महिंद्रा ट्रीयो यारी अपनी रात में चार्ज करी, सुबह जब आपने पावर ऑफ किया, चार्जर को डिस्कनेक्ट किया और डिस्प्ले ऑन किया तो उस पर सर्विस इंडिकेटर का ये सिंबल बन गया। अब आप परेशान हो जाते होंगे क्योंकि सर्विस इंडिकेटर का आना इस बात का आ, संकेत देता है कि आपके ई रिक्शा में कोई ना कोई समस्या है। आप परेशान हो जाते होंगे कि अरे रात में तो सही था, अभी आ, क्या हो गया, कोई खराबी आ गई क्या, और इसका कोई जवाब आपको मिलता नहीं होगा। तो चलिए इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी देते हैं कि वो सिंबल क्यों आ रहा है और उसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं। दोस्तों ये देखिए, ये चार्जर लगा हुआ है और ये चार्जिंग कंप्लीट हो चुका है। चलिए आपको दिखाते हैं डिस्प्ले में। डिस्प्ले में देखिए, ये जो चार्जिंग इंडिकेटर लाइट है वो स्टॉप है। यही इंडिकेटर अगर ब्लिंक करता तो आपकी गाड़ी चार्ज हो रही होती, लेकिन ये स्टॉप है, इसका मतलब कि आपकी गाड़ी चार्ज हो चुकी है। देखिए ये ब्लिंक बिल्कुल नहीं कर रही है, ये गाड़ी आपकी फुली चार्ज हो चुकी है। अब डिस्प्ले ऑन करते हैं और देखते हैं कि आपकी गाड़ी चार्ज हुई है या नहीं। तो ये देखिए, मैंने डिस्प्ले ऑन किया, आपको ये दिख रहा है कि चौरासी किलोमीटर लिखा हुआ है और और बैटरी के पांचों पॉइंट भी दिख रहे हैं, यानी आपकी ई रिक्शा फुली चार्ज हो चुकी है। अब हम चार्जर को डिस्कनेक्ट करते हैं, यहाँ डिस्प्ले ऑफ करके चार्ज को चार्जर को डिस्कनेक्ट कर दिया और यहाँ पुनः डिस्प्ले ऑन करते हैं। तो ये देखिए, अब आपको क्या दिख रहा है कि गाड़ी तो फुली चार्ज हुई है, लेकिन यहाँ सर्विस इंडिकेटर दिखने लगा। ये देखिए, ये जो सर्विस इंडिकेटर है वो इस बात को इंडिकेट करता है कि आपके ई रिक्शा में कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम आ गई है, तभी ये इंडिकेटर जलने लगता है। इस सर्विस इंडिकेटर का आने का एक वीडियो मैंने और भी बनाया था जिसमें डिस्प्ले में ये इंडिकेटर आ गया था, लेकिन वहाँ सिचुएशन अलग था। वहाँ छोटी वाली बैटरी बिल्कुल काम नहीं कर रही थी, जिसके वजह से गाड़ी आपके आगे पीछे भी नहीं हो रही थी और आपका डिस्प्ले बिल्कुल काम नहीं कर रहा था, जिसकी वजह से आपकी गाड़ी चार्ज भी नहीं हो पाती। लेकिन यहाँ सिचुएशन अलग है, यहाँ आपका जो डिस्प्ले है वो काम कर रहा है, आपकी बैटरी फुली चार्ज भी हुई है, रात में आपने लगाया था, लेकिन जब आपने चार्जर डिस्कनेक्ट किया और ऑन किया तब भी ये इंडिकेटर जलने लगा, जो कि नहीं जलना चाहिए। क्या वजह है, अब क्यों जल रहा है, जबकि आपने छोटी बैटरी चेंज भी की थी, आपकी छोटी बैटरी सही से काम भी कर रही है, तब ये क्यों जल रहा है? हमने बार बार इसको ऑफ ऑन किया, यानी कोई गलती नहीं हुई है। कभी-कभी ऐसा होता है कि ये इंडिकेटर थोड़ी देर रहता है और फिर गायब हो जाता है, लेकिन यहाँ गायब नहीं हो रहा है। यहाँ जब ऑफ कर रहे हैं तो गायब हो रहा है, पुनः ऑन करने पे आ जा रहा है, यानी यहाँ कुछ समस्या हुई है। अब ये समस्या क्या है, तो चलिए हम चलते हैं आपको लेकर छोटी वाली बैटरी के पास ही, और वहीं से इस समस्या का समाधान करेंगे। सबसे पहले सीट को हटा के छोटी वाली बैटरी को आ, देखते हैं, क्योंकि ये छोटी वाली बैटरी की वजह से ही होता है। तो दोस्तों, इसके पहले वाले वीडियो में हमने वो छोटी वाली बैटरी चेंज की थी, यानी छोटी वाली बैटरी में कोई दिक्कत नहीं है, तब ये क्यों इंडिकेटर जल रहा है और इसका क्या उपाय है। तो ये देखिए, छोटी वाली बैटरी है। अब हम इसे ठीक करने के लिए इसके जो दोनों ये माइनस पोल है, इसे हमने अलग किया, डिस्कनेक्ट किया, और इसके पोल को हम थोड़ा रगड़ेंगे। देखिए, इसे रगड़ दिया और पुनः इसे कनेक्ट कर दिया। ये देखिए, हमने पुनः कनेक्ट कर दिया। अब इसका जो प्लस वाला जो ये पॉइंट है रेड कलर का, इसे हम डिस-, डिस्कनेक्ट करेंगे और इसे भी रगड़ कर इस पोल को भी थोड़ा साफ कर देंगे। तो देखिए, हमने इसे साफ कर दिया और पुनः इसे भी कनेक्ट कर दिया। अब डिस्प्ले ऑन करके देखते हैं कि क्या वो समस्या बनी हुई है या ठीक हो चुकी है। तो चलिए डिस्प्ले को ऑन करते हैं, फिर आपको मैं दिखाता हूँ। ये देखिए, हम डिस्प्ले को ऑन किया, ये देखिए लाइट ऑन हो गई। और अब देखिए, ये समस्या नहीं दिख रही है, यानी ये कोई बहुत बड़ी समस्या नहीं थी। ये जो छोटी वाली बैटरी है उसके जो दोनों पोल हैं उस पर कुछ जम जाता होगा, जिसके वजह से ये इंडिकेटर जलने लगा था। तो अगर आपके साथ ऐसी समस्या होती है कभी भी, तो आपको भी यही करना है कि छोटी वाली बैटरी के दोनों पोल को अलग करके उंगली से रगड़ कर साफ कर देंगे, ये समस्या ख़त्म हो जाएगी।
दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर ऐसा है तो कृपया हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और हाँ, अगर कोई प्रश्न आपके मन में है तो आप उसे कमेंट कर बताएं, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा और संभव होगा तो उस पर वीडियो भी बनाऊंगा। साथ ही साथ किसी अन्य सब्जेक्ट पे भी अगर आप वीडियो चाहते हैं तो आप कमेंट कर मुझे बता सकते हैं, मैं उस पर भी वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। साथ ही साथ एक भाई साहब ने मुझे कमेंट कर कहा कि सर आप अपना व्हाट्सएप नंबर दें, मैं कुछ वीडियोस आपको भेजूंगा। मुझे उनका ये सुझाव काफ़ी अच्छा लगा। अगर आपके पास कोई इस तरह का वीडियो हो, यानी अगर आपकी रिक्शा में कोई समस्या आती है तो आप उसका वीडियो बनाकर बाकायदा मुझे भेजेंगे तो मैं उसका सोल्यूशन भी दूंगा उस वीडियो के माध्यम से और उसे अपने चैनल पे अपलोड भी करूंगा।
तो अगर आपके पास कोई समस्या आती है ई रिक्शा में तो अगर हो सके तो आप वीडियो बना के मुझे आ, मेरे व्हाट्सएप नंबर पे आप सेंड कर सकते हैं। मैं उस वीडियो को अपलोड करूंगा और उससे संबंधित जो भी समाधान होगा उस वीडियो में आपको ज़रूर दूंगा। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आपको बहुत बहुत नमस्कार।